Let's prepare filling for aloo ka paratha. हमने सबसे पहले बॉयल कर लिए थे आलू को, उसके बाद उसको छीलने के बाद मैश कर लिया था अच्छे से। इसको ठंडे होने के लिए छोड़ेंगे, मिर्ची को कट कर लेना है। तब तक हम लोग कढ़ाई में तेल गरम कर लेते हैं, फिर उसमें जीरा भी ऐड कर देंगे और जो कट किया था मिर्ची उसको ऐड कर देना है। फिर इसमें भर भर के डालेंगे जिंजर एंड गार्लिक का पेस्ट और जब थोड़ा सा वो भून जाए तो धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, साथ ही साथ हम लोग डाल देंगे इसमें नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। सबको अच्छे से भून लेना है थोड़ा सा पानी डाल के। और जब ये ऑलमोस्ट भून चुका है तो अभी हम धनिया पत्ती कट करेंगे और उसमें फेंक के मारेंगे ताकि हमारी धनिया पत्ती जो है थोड़ा सा नर्म हो जाए। अब इसमें ऐड करेंगे हम मैश्ड किए हुए पोटैटोज़ को और अच्छे से सबको ना तोड़ देना है ताकि पोटैटो का जो होता है ना गुठली बन जाता है वो ना बचे। और ये थोड़ा सा मिक्स करने के बाद मम्मी इसमें डाली थी कलौंजी और उसके साथ अजवाइन और हमारा जो फीलिंग है आलू पराठा के लिए तैयार हो चुका है। आप इसको समोसा भी बना के खा लेट्स कुक aloo paratha masala ready कर लिया है, उसका वीडियो आपको अलग से मिल जाएगा, जाके देखना। हमने यहाँ पर आटा की लोई रेडी की थी जिसमें मम्मी ने आलू की Filling को भर दी है। अब इसको अच्छे से गोल कर लेना है ताकि मसाले जो है आलू वाले वो बाहर ना आ जाए। अच्छे से गोला करने के बाद उसको हल्के हाथों से ना बेल लेना है ताकि टूट के बाहर आलू नहीं आ जाए। और हल्के हाथों से ही इसको करिएगा और फिर गरम तेल में हमने इसको छनने के लिए डाल दिया है। थोड़े टाइम बाद उसको पलट देना है ताकि वो अच्छे से दोनों साइड से पक जाए। और फ्रेंड्स फाइनली ये रेडी हो चुका था तो मैंने भी सर्व कर लिया था आलू बैंगन टमाटर का भरता, उसके साथ बादाम की चटनी और ग्रीन चिली के साथ ना ये आलू पराठा खाने में बहुत टेस्टी होता है। मम्मा ने स्टफिंग भी बहुत अच्छे से करी थी। अब मैं फ़र्स्ट बाइट लेती हूँ बैंगन के भरता के साथ जिसमें टमाटर आलू सब कुछ है। और फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बना था। ठंडी के मौसम में गर्मा गर्म आलू का पराठा, वो भी बैंगन के भरते के साथ खा के मज़ा ही आ जाता।